Hi everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे थर्टीन ऑफ जून के लिए। लास्ट कुछ दिनों से मार्केट ने एक रेंज पकड़ ली है और उसी रेंज में लगातार ट्रेड कर रहा है। इनफैक्ट वो रेंज धीरे धीरे छोटी होती जा रही है। अगर आप कैंडल का साइज देखेंगे तो कैंडल का साइज कुछ दिनों से और छोटा हो गया है as compare to the rest of the days. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इसको कहते हैं वॉलेटिलिटी स्क्वीज। वॉलेटिलिटी स्क्वीज। अब ये क्या चीज़ है, इसका मतलब होता है कि इसका मतलब होता है कि यहाँ से एक रेंज बनाई है और धीरे-धीरे मार्केट अपने आप को लिफ्ट कर रही है या गिराने की तैयारी कर रही है। उसके बाद में एक ब्रेकआउट आएगा या फिर ब्रेकडाउन आएगा। अब यहाँ पर मैं दोनों पॉसिबिलिटीज को आपको समझा दूं क्या होता है ये। देखिए, ये तो समझ में आ गया कि यहाँ पर स्क्वीज हो रहा है। अब डेटा की बात करें तो जैसे मान लीजिए हम ऑप्शन चेन की बात करते हैं, डेटा वाइज तो अभी हमारे पास में ये बड़ा सा क्वेश्चन ही नजर आ रहा है। रीजन अठारह छः सौ पे एटीन सिक्स हंड्रेड और एटीन फाइव हंड्रेड इन दोनों पे सपोर्ट है। यहाँ पर एटीन सिक्स हंड्रेड और एटीन सेवन हंड्रेड पे रेसिस्टेंस है। तो आइडली रेंज हमारी कितना हो गया, 200 पॉइंट का। मान लीजिए अगर आपको कोई ट्रेड भी लेना हो, मैं जो स्ट्रेटजी बनाते हैं तो मैं आपसे कहूँगा कि आप जो है एट, एटीन एट हंड्रेड और एटीन फोर हंड्रेड का एक रेंज बना लीजिए, मतलब 100 पॉइंट ऊपर कर लीजिएगा और 100 पॉइंट नीचे, और उसका एक बटरफ्लाई बना लीजिए। बटरफ्लाई स्ट्रेटजी आती है ना, तो वो बड़े अच्छे से काम करेगी इस टाइम पे। ये इन्हीं दिनों के लिए बनती है। एक और चीज़, ये था हमारा पार्ट वन, मतलब हम पहली पॉसिबिलिटी लेकर चल रहे हैं कि ये हमारे लिए एक पॉसिबल जो है स्ट्रेटजी पॉसिबल है। दूसरा हमारे पास क्या है, जैसे मैं अभी आपसे कह रहा था कि यहाँ पर मार्केट में वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं VCP, volatility contraction price. तो यहाँ पर क्या होता है, अब आ, जैसे इधर की बात करें, इधर की और इधर की, लगातार जो है मार्केट एटीन सिक्स हंड्रेड को और 500 को डिफेंड कर रही है। तो क्या होता है, छोटी छोटी बाइंग किया जाता है, छोटी छोटी बाइंग किया जाता है और बाइंग के बाद में मार्केट को स्टेबल रखा जाता है और वहीं से पुश कराया जाता है ऊपर की तरफ। ठीक है, यहां पर वही पॉसिबिलिटी बन रही है, बट, बट जो हमारे मैक्रो इकोनॉमिक डेटा है या ग्लोबल डेटा है वो इस बात को सपोर्ट बिल्कुल नहीं कर रहा। और दूसरा क्या है, मार्केट हमारा ऑलमोस्ट लाइफ टाइम हाई के आसपास भी है, तो दोनों फैक्टर बिल्कुल अच्छे से काम नहीं करी। और जो हमने वीकेंड पे एक वीडियो बनाया था उसमें बताया भी था कि मार्केट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। इस टाइम पे जो है पी फॉरवर्ड 22 पे ट्रेड कर रहा है, जबकि हमारा नॉर्मल पी जो है 18 के आसपास चलता है, उससे पहले 16 पे बड़ी अच्छी सी बाइंग आती है। तो ये लेवल अभी बहुत नीचे है और ये लेवल बहुत ऊपर है Nifty को लेकर, तो मतलब पाँच छः परसेंट का दस, आ, पाँच से सात परसेंट का आराम से Nifty में फॉल आ सकता है। तो ये चीज़ जस्टिफाई नहीं कर रही है। और फ्रेंड्स, जो भी यहाँ पर मैं आपको लेवल बताता हूँ वो बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। So if you are taking any trade on those levels then you must consult with your financial. ये सारे मैं आपको सिर्फ चार्ट एनालिसिस बताता हूँ, ठीक है। तो इसको अगर आप बात करेंगे, अब ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट। अच्छा, आज कुछ है नहीं हमारे पास में, आ, मैं आपको सिर्फ स्टॉक्स प्रोवाइड करूंगा, स्टॉक्स जो लेवल्स हैं वो प्रोवाइड करूंगा, आ, जो हम बताते हैं कि यहाँ से आपका राइज कर सकता है, यहाँ से फॉल कर सकता है। प्लस Nifty banknifty तो आपको देख ही रहे हैं कि बिल्कुल फ्लैट है, तो जब तक वो रेंज में रहेगी अपना टाइम वेस्ट ना करें उसके ऊपर। हाँ, बटरफ्लाई बना के जरूर ट्रेड कर लीजिए। बटरफ्लाई क्या होता है ना, बहुत माइनर सा आपका लॉस होएगा और बढ़िया सा प्रॉफिट होगा, अच्छा आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर, और हाँ यार, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाइएगा सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिएगा, उसके बाद ही वीडियो में आगे बढ़ेगा। आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारे चैनल को बहुत सपोर्ट करता है। प्लस 16 June को 7 पी एम पे मैं आपके लिए यही सब जैसे हम डिस्कस कर रहे हैं ना, 7 पी एम, एक वेबिनार लेकर आ रहा हूँ, उसको आप जरूर अटेंड कीजिए। यहाँ पर हम आपको ये सारे के सारे सेटअप, मतलब एक प्रॉपर एक ही एक ही प्रॉपर सेटअप हम सिखाएंगे जिसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेड कर सकते हैं। तो उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उसको जाके ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पर लेवल की बात तो हम कर ही नहीं रहे आज तो, क्योंकि मार्केट रेंज बाउंड है, ऊपर जाएगा नीचे गिरेगा, अभी हमें खुद भी नहीं पता है। रीजन बीइंग ये लेवल ब्रेक होगा 18700 और 18500, ये लेवल ब्रेक हो तब तो बात करें। आज 601 पे है तो 100 पॉइंट 150 पॉइंट ऊपर, 100 से 150 पॉइंट नीचे, तब तक मार्केट कुछ नहीं कर रहा। तो आप क्या करेंगे, एक तो आप ये काम कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा एक रेंज बना के रखिएगा, आप इसमें 30 मिनट का टाइम फ्रेम लगाइएगा और इसको एक रेंज पर रख लीजिएगा। देखिए ये क्या कर रहा है, ऐसे और ऐसे बन रहा है। तो मैं कह रहा था ना कि धीरे धीरे हल्का फुल्का पुश भी मिल रहा है। तो इस लेवल के ऊपर जो है ये इसके जाने के बाद में ये राइज करेगा, तो आप यहाँ पर अपने बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। और इस लेवल के ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर ये फॉल करेगा और जिसके बेसिस पे आप जो है सेल कर सकते हैं। लेवल थियोरेटिकली मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, बट वो इतने ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होंगे क्योंकि मार्केट रेंज बाउंड है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम जैसे कोई बड़ी मूवमेंट आने की तैयारी होगी मार्केट के अंदर उसकी हम आपको अपडेट दे देंगे। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फिलहाल तो हमारे पास यही बचा हुआ है Nifty के अंदर जो आ, काम कर सकता है फिलहाल, अदरवाइज वेट एंड वॉच करेंगे। यहीं पे सिमिलर कॉन्सेप्ट पे Banknifty भी काम कर रहा है। अब Banknifty में क्या हो रहा है, Banknifty में ये हो रहा है, देखिए, और ऐसे। हालांकि Banknifty थोड़ा सा वीक है, 43,950 के अराउंड है, रेसिस्टेंस 44,000 का है, 44,200 का है, सपोर्ट 43,800 का है और 700 का। तो अटक गए ना बीच में, 200 पॉइंट ऊपर 200 पॉइंट नीचे। तो यहाँ भी हमारे लिए वही हालात हैं जो हमारे Nifty के अंदर थे। बट एक छोटी सी बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि Banknifty में भी वीसीपी या वॉलेटिलिटी जो है वो कम होती जा रही है, और जब वॉलेटिलिटी कम होती है और मार्केट नहीं गिरती है तो एक बड़ा ब्लास्ट आता है जो कभी-कभी पॉजिटिव साइड होता है। इसीलिए मैं आपको कोई भी ट्रेड इस टाइम पे बाय के लिए भी प्रोवाइड नहीं कर रहा हूं, ना ही कोई सेल के लिए। रीजन बीइंग, सेल इसलिए नहीं कर रहे हैं कि जो मैं बार-बार आपसे कह रहा हूं ना कि जब मार्केट स्क्वीज कर रही है लेकिन प्राइस नहीं गिर रहा तो बड़ा मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकता है। तो उसका हम तभी वेट करेंगे या उसको हम तभी ट्रेड करेंगे जब लाइव मार्केट में डेटा पॉइंट्स, जिसको आप ऑप्शन चेन कहते हैं, तो अगर आपको ऑप्शन चेन के बारे में अच्छे से समझना है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं एक आपके लिए लाइव सेशन रख लूँगा, तो उसमें आपको फिर से समझाया जाएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हर बार नई चीज़ आपको समझाने के लिए मेरे पास में होती है, तो वो भी हम कर सकते हैं, ठीक है। बाकी लेवल आपकी समझ में आ ही गए होंगे, यही हमारे पास लेवल निकल के आएंगे। और यहाँ भी मैं आपसे यही कहूँगा कि जब ये लाइन आपने ड्रॉ किया है, थर्टी मिनट का टाइम है, इसके ऊपर भागेगा तभी कुछ बाय बनेगा। हालांकि ये जो ट्रेंड लाइन है काफ़ी लंबे टाइम से जो ट्रेंड लाइन बना रखी थी हमने, ये वाली देखिएगा, ये वाली ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन तो ब्रेक हो गई आज। अब इसको ब्रेक करके इसके ऊपर जाए और होल्ड करे तो ये वापस से यहाँ तक भागेगा। ब्रेक तो हो ही चुका है, अटेम्प्ट में एक बार फेल हो जाएगा तो यहाँ पर Banknifty फॉल करना शुरू कर देगी। यहाँ भी आप चाहें तो 44,300 का और नीचे की तरफ 43,700 का बटरफ्लाई बना सकते हैं। अदरवाइज अगर पेशेंस रख सकते हैं, थोड़ा सा शांत रहें, दो चार दिन की बात है। और वैसे भी अब एफ ओ एम सी मीट है कल परसों और थर्सडे को, उसके बाद ही कोई नई मूवमेंट आएगी। हो सकता है मार्केट उस अगले तीन दिनों के अंदर अपने आप को कंसोलिडेट करे, फिर एक पुश दे और उसी पुश के साथ में हमारे लिए फिर अगली मूवमेंट निकल के आएगी।
ज़्यादा चांस तो ऐसे दिख रहे हैं कि मार्केट थोड़ा सा स्लाइड करना शुरू कर दे नीचे, तो बीच में अगर एक दो आपको राइज देखने को मिले ऊपर की तरफ तो उससे अट्रैक्ट मत होइएगा, लेकिन उन राइजेज को हम इंट्राडे में या स्विंग ट्रेड में ज़रूर कैप्चर कर सकते हैं, वो हमारे लिए थोड़ा सा जो है प्रॉफिट लेकर आएगा। फिलहाल वंस अगेन जैसे मैं कह रहा हूँ कि लेवल तो आपको समझा ही दिए हैं, उन्हीं के बेसिस पे फिर आपको या तो वेट एंड वॉच कीजिएगा, वरना इन लेवल के बेसिस पे आप थोड़ा सा इंट्राडे में थोड़े से छोटे टारगेट से लेकर ट्रेड कर सकते हैं। स्टॉक सिलेक्शन में हमारा पहला पिक रहेगा श्रीराम फाइनेंस। आप श्रीराम फाइनेंस को क्यों चूज किया है पहले ये देखिएगा, इसकी एनालिसिस क्या कहती है। एक राइज हुआ था, उसके बाद में उसने ऑलमोस्ट उन्हीं लेवल के आसपास आके सपोर्ट लिया, फिर राइज किया और यहीं से बाउंस किया, अटेम्प्ट बनाया, कंसोलिडेट किया और फिर से भागा। तो ये जो लेवल है, ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक इसके ऊपर राइज करेगा, ठीक है, तो आपके लिए यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी आएगा। और यहीं पर वैसे देखिएगा कि ये लाइफ टाइम हाई है और राउंडिंग बॉटम बना है, तो स्टॉक कभी-कभी क्या करता है, इसी लेवल को रेसिस्टेंस फेस करता है और रेसिस्टेंस फेस करके अगर प्रॉफिट बुकिंग पे जाएगा तो आप इंट्राडे में इसको, अ, जो है सेल करके ट्रेड कर सकते हैं और यही रीज़न है हमारा इसको पिक करने का। बाकी वॉल्यूम ठीक ठाक है, इतनी ज़्यादा, अ, बुरी वॉल्यूम भी नहीं है। उसके बाद अगर बात करें इंटेलेक्ट डिज़ाइन की, तो इंटेलेक्ट डिज़ाइन में भी ये बढ़िया काम बन रहा है। देखिए यहाँ से स्टॉक ने एक बड़ा सा राइज लिया, तो ये वैसे तो पोल बन जाता है, पोल बनने के बाद में इसने फिर क्या किया, एक, अ, जो है बियरिश फ्लैग पैटर्न बनाया, उसके बाद आज उस बियरिश फ्लैग पैटर्न को ब्रेकआउट किया है। अब क्या हो गया, इस ब्रेकआउट में कुछ ऐसे नजर आ रहा है और यहाँ पर जो आपको रेसिस्टेंस मिलेगा वो 600 का मिलेगा। तो 600 के ब्रेक होने के बाद में, सपोर्ट होने के बाद में स्टॉक यहाँ से राइज कर सकता है, तो उसके बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हैं। इन केस स्टॉक नीचे गिरता है तो 595 को ब्रेक होने के बाद में यहाँ से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आएगी और उसके बेस में आप जो है अपने, आ, फॉलिंग वाले जो हैं ट्रेड ले सकते हैं या आप अपने इंट्राडे में सेल कर सकते हैं इंटेलेक्ट डिजाइन के अंदर। उसके बाद हमारे पास में अगला है that will be Gujarat gas. अब गुजरात गैस वैसे तो कहीं जा नहीं रहा, देखिएगा ये यहीं पे ट्रेड कर रहा है और ये सपोर्ट इसको मिलता जा रहा है, लेकिन इसके गिरने के बाद में जो इसने एक अच्छी सी रिकवरी शो करी है, ये थोड़ा सा मूवमेंट हमारे लिए प्रॉफिटेबल हो सकता है। और ये जो, अ, करंट लेवल है that is coming around I think 487 के आसपास आ रहा है। ये लेवल को अगर ब्रेक करता है तो थोड़ा सा आपको राइज देखने को मिलेगा, जिसके बेसिस पे आप अपना ट्रेड ले सकते हैं। इन केस ये नीचे भागता है 480 को ब्रेक कर देता है तो थोड़ा सा हमें प्रॉफिट बुकिंग या फॉल देखने को मिलेगा और उसके बेसिस पे आप जो है फॉलिंग ट्रेड भी ले सकते हैं इन गुजरात गैस। फिर हमारे पास में आएगा that would be BPCL. अब बीपीसीएल देखिएगा, पहले इसका जो है एक बीपीसीएल का एक वो है, अ, क्या कहते हैं, फिक्स पैटर्न है।
कंसोलिडेट करके भागता है, कंसोलिडेट करके भागता है, ठीक है, उसके बाद में मूवमेंट देता है। अब यहाँ देखिएगा इतने दिन की मूवमेंट थी, आज भागा है, लेकिन रेसिस्टेंस फेस हो गया है। तो ये ऊपर का लाइन है, ये लाइन हमारे लिए अब एक ब्रेकआउट की तरह काम आएगा। अब आप भी जानते हैं कि ब्रेकआउट अगर होता है तो यहाँ से स्टॉक फर्दर राइज करेगा, तो उसके बेस पर आप अपने बाइंग ट्रेड ले सकते हैं। मार्केट ओवरऑल अगर बीरिश हो जाती है तो उसके बेसिस में यहीं से आपका स्टॉक प्रॉफिट बुकिंग पे जाएगा। लेकिन आजकल लग रहा है कि थोड़ा सा मैक्सिमम स्टॉक्स मैंने आज चेक कर रहा था तो ऐसा लग रहा है कि ब्रेकआउट की तरफ ज़्यादा पुश कर रहे हैं, तो पहली प्रायोरिटी रखिएगा आप बाय के लिए सब स्टॉक्स के अंदर। सेकंड प्रायोरिटी आप चाहें तो आप रख सकते हैं इसके लिए फॉलिंग के लिए, और अगर ये नीचे गिरता है तो आप अपना सेल ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं बीपीसीएल के अंदर। तो गाइस ये रहेंगे हमारे स्टॉक्स फॉर टुमारो, और जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब करना भूलेगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care, have a nice day, bye bye.